हेलो फ्रेंड्स आज हम देखेंगे आपाचे टॉमकर्ट सर्वर का यूजर नेम एंड पास्वर्ड कैसे सेट किया जाता है तो इसे हम दो तरह से सेट कर सकते हैं एक आपाचे टॉमकर्ट सर्वर इंचर्ड करते वक्त सुपřोरा इंचर्ड करने के बाद में हम उसे सेट भी कर सकते हैं और सेट भी कर सकते हें thereby मीज़नी तो हमें आपाचे टॉमकर्ट सेभार डाॉनलाड करना पड़ेगा तक है अगर डाव् we डॉट और जी इस साइट को विजिट देना होगा जो यहाँ पर लेप साइड में कॉर्णर में आप देख सकते हैं डाउनलों की यहाँ पर अलग अलग तरह के वर्जन से यहाँ पर अविलेबल है इसमें से मैंने अगर आपको डाउनलोड करना है तो यहाँ पर क्लिक किजिए यहाँ पर स्क्रो डाउन करके यहाँ पर कोवर में आप देख सकते हैं यहाँ पर 32-bit-64-bit-windows-service-installer लिंक है यहाँ पर यह इस लिंक पर क्लिक किजिए अगर आपको टॉमकाट 7.0 डाउनलोड करना है तो अभी म मैं इंस्टाल का हूँ अपाच टॉमकेट 7.0.6 अब यहाँ पर दे सकते हैं यूजर नेम एंद पास्वर्ड तो यहाँ पर मैं यूजर सेट करता हूँ यूजर अजर नेम एंद पास्वर्ड इसलिए मैनेजर यूजर रोल के लिए तो आप देख सकते हैं यहाँ पर 8080 यह HTTP पोर्ट है जो हम आगे जाके यूज़ करने वाले है नेक्स्ट बाइड़ पॉसी डावर पर यह सेट इंस्ट्रल होता है अब जो पास और यूजर नेम हमने सेट किया है इंस्ट्रल करते वाप्त वह आप अच्छे टर्मकेट सर्वर डिरिक्टरी में डॉट एक्सेमल फाइल में स्टोर होता है कि फिनिश ओके सी ड्रैव में प्रोग्रेम स्वाइनिस में जाना आप आजे सॉप्टर फाउंडेशन टॉमकेट में यहां पर आप देख सकते हैं कंफिक नाम का एकनिक इन्फिगरेशन का एक फोल्डर है इसके अंदर यह फाइल है tomcat-users.xml डबल क्लिक किजए यहां पर तो यहां पर आप देख सकते हैं यूजर नम का टैग है वहां पर इसकी पॉपर्टी सेट हो गई है यूजर नेम यूजर एंड पास्वर्ड एज़ा पास्वर्ड यहां पर देख सकते हैं और रोल है मैनेजर जी कर सकते हैं तो यूरल होगा इसका लोकल होस्ट कोलर्ण 8080 आपने देखा इस टीटीपी पॉर्ट था 8080 इंशल करते वक्त वह सारी हमने स्टार्ट ही नहीं किया है वह ओके मोनिटर टॉम कैट कि सर्वर स्टार्ट कर दिया है यहां पर भी ओके रिलोड तो मैनेजर एप पर क्लिक करना यहां पर यह पूछ रहा है यूजर नेम के लिए पास्वर्ड के लिए जो हमने यहां पर सेट किया है यूजर एंट वर सो यूजर कि पास्वर्ड लोगिन विख देख लोगिन proyect के लिए यह वाँ यह वह गया सुजेसपूल इस तरह से इंस्ट् Jimmy क्रतेव लेक्त हम यूजर ने में पास्वर्ड का सकते हैंए अगर आप इंसल्ड करते कर में अगर program files apache tomcat config and tomcat user यहां पर जो हमने set किया user यहां पर मैं change करता हूं इसको admin and my password password to pass my password user को मैंने admin किया एंद password को my password कर दिये manager रोल के लिए तो से इसे बंद करना है सेव करना है कि इसे हम यहां पर restart करना पड़ेगा कि सर्वर तभी जाकि यह जो चेंजर से रिप्लेट होंगे अधर्वर नहीं होंगे यहां पर दे सकता है 30 minutes के लिए session चलता है इसका तो इसके 30 minutes के लिए cookies रहती है तो इसके लिए इसको restart करना पड़ता है यहां पर फेल से हमें localhost 8080 में जाना है कि मैंनेजर आप क्लिक करना है कि पुराना पासवर्ड डाल के देखते हैं वह करता है क्या कि नहीं यह काम नहीं करता भी तो नया पासवर्ड है यूजर नेम एडमीन बासवर्ड है माय पासवर्ड अब यह successfully login हो गया तो इस तरह से आप पासवर्ड इंट्रल करते वक्त ही set कर सकते हैं अगर उस टाइम पे नहीं किया है तो बाद में भी set कर सकते हैं manually और reset भी कर सकते हैं thank you for watching my video please like share and subscribe for more videos